इस देख्ये दोस्तो यह ईंद्धे सोया कीमा मसाला की रेसिपी की सारे इंगिरेडिंट्स है और यह बैचलर स्ताइल में बनाएगे। तो इसके लिए हमने सोयाबिन जह कीमा फोली लिए और थोड़ा हलका गरम मसाला है, जीरा है, चिली ओल है, आनियुंस है, बोड़ा पिस्ट है, थोड़ा से टोमैटो है, थोड़ी सी आधी इंच की जैसा हमने जिंजर लिया है, दनिया एक टमेटो प्यूरी और प्याज अस लसन अधरप और हरी मिर्ची का पिस्ट चलिए बनाना सुरू करते हैं हमने इसके लिए यह लोहे का पैन लिया है जो होटल में होता है और होटल स्टाइल ही बनाएंगे क्यों डाबे पे आजकल बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग है और इंटरनेट पर ज्यादा यह वाइरल है चलिए दोस्तों हम यहां थोड़ा सा ओइल ले ले रहे हैं यह हमने मुंग फिली का तेल लिया है हमसे कब चार से पांच बड़े चमच लिये हैं इसमें हम थोड़ा सा चिली ओइल डाल देते हैं इसके साथ ही दोस्तों हम इसमें जीरा बीरा डालतें kadar गाल जिय आ начल ऊजब जाक कर जाए कि snare मसाले डाल देंगे इसमें बीयरी तक बनने वाले रिशिपे हैं और यह बैचलर है के लिए बना रहा है हूँ जो होस्तल में रहते हैं अकेले रहते हैं ये उलके लिए है और ये फटा-फट रेसिपी है और जट-फट रेसिपी है अब दिखिए मैं इसमें या अनियाज डाल रहाँ और हरीमिक भी डाल देंगे और ये जिंजर भी डाल देंगे तो फोड़ा सौटे करेंगे फ्लेम पुड़ा हाई रखें पाजी जट-पट बनें अगे विखिए थोड़ा सा हो गया हमारा प्याज हल्का लाग अब हम इसमें सारी ये हमारी मिर्ची यद्रक और लेचन का प्यूर डाल देंगे और ये हमने बिल्कुल चंकी रखा है दर्दरा जिसकों मूलतें इसकों स्वाटे करने ही देखिए थोड़ा सा हो जाए तो आम इसको अगराम ठाट देए इसको स्मॉक भी आया घर पे ये टेक्नीक है कि आप पानी हाथ में लेकर स्ट्रिंकल करें आग अपने आप लग जाएगी डाबवी पेर और अस पे तो हाई हीट होता है तो इसलिए जल्दी उसके लग जाती है अब इसी स्टेज पे हम थोड़ा सा तॉमेटो प्यूबे डाल देते हैं ये जटपट बनने वाली रेसिपी है तो हम भटा भट करेंगे ताकि क्या है कि हमारे मसाले जले नहीं हमारा अनियन प्री जले तो कि सब कुछ चंकी है और जटपट बन जले डाल सकते हैं लेकिन मैं यहां पर मथानिया डाल रहा हूं क्योंकि राजस्तान में मथानिया चिली बहुत अच्छी मिलती है क्योंकि यह हीट नहीं देता और कलर खुब्सूरत आता है दो बड़े चमच दनिया पाउडर डालेंगे लिगल आधा पिंच थल्दी पाउ जाएंगे तोगी इस देनदान मक्त में 99 फ्लस मिर्लस होता है दोश्तों और ओल्ड़े चाहिए एक्षा होता इस पर हम थोड़ा सा पानी अदिकर देगी दो सकता भी हमारे मसाले जले में मिक्स कर लेएते हैं इस टेज पर थोड़ा सा कसूरी बती आड़ कर देते हैं और साथ में पॉना कप जो है फेटी हुई दही और इसको तेजी से आपसे चलाना है यह को दही फट जाएगा फिर आप कहेंगे हमने आपको बताया नहीं तो हमने बताया था दोस्तों कि दही फट जाएगा और यह लीजिए बिल्कुल ग्रेवी तयार हो गई अब इस पर अगर कि मलाई डालना तो मलाई डाल सकते हैं लेकिन मेरी यकिन मानिए बिल्कुल धाबे से भी बेहतर बनेगी और धाबे पर यह रेसिपी दाई सो रुपे की एक प्लेट विकती है और बड़े-बड़े रेस्टोरेंट में मोर दन सेवन एंडड़, फाइवनड़, प सीधा कलर गया, तक सुंदर कलर आया है अब इस स्टेज पर हम जो क्रस्ट हमारे सोया कीमा है वो डाल देते हैं और इसके साथ साथ हम यह जो ग्रेनुएल से सोयावीन के यह भी डाल देते हैं और यह इसली बजार में मिलता है नहीं मिले तो आप करस्ट कर सकते हैं और अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं एक मिनट भूलने के बाद इसमें पानी आइड करेंगे देख गाईस यह पूरी अच्छी तरह से अब्जॉर्ब हो गया अब यह ड्राई वाले भी डाल देते हैं और इसको थोड़ा सा मौश्ट करने के लिए पानी डाल देते हैं और पानी डालके एक मिनट ढखके पकाएंगे इसको यह देखे गाईस हम दे यह डखकन अटा दिया है तिकता सुंदर कलर आया है और यकीन मानिये खुसबू भी उतनी आ रही है दोस्तों इस स्टेज पर आप चाहें तो गरम मसाला एड करें मैंने यहां गरम मसाला नहीं डाला है अब हम अपना प्रियमित्र धनिया डाल देत करते हैं बंद और इसकी गार्निसिंग कर देते हैं दोस्तों मैं इसको अलग से प्लेटिंग नहीं करूंगा क्योंकि यह डाबाय स्टाइल है आप चाहें तो क्रीम ऑप्शनल है डाले या ना डाले आपकी मर्जी लेकिन यकिन मानिये थोड़ा डाल दीजेगा रिच हो जा करें और कमेंट करना ना भूले कि आप मेरी रेसिपिको कि सहर से देख रहे हैं तो लीजिए मजा लीजिए सोया की मामसाला का और यह बहुत ट्रेंडिंग है इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है इंटरनेट पे इसको कॉम्प्लिकेटड बताया जा रहा है कि यह है संड़े इस फंडे इंजोई कीजिए बाबाई